जाती पर्मान पत्र ने बनाई जाने से नाराज कोरी समाज के लोगों का धरना 11 दिन भी जादी रहा दरने पर बैठे लोगों ने जमकर नारे बाजी की और तैसिलदार बड़ोत पर कोरी समाज के उत्पीडन का अरोप लगाते हुए समादान नहीं होने पर अंदोलन की चेतावनी दी दरसल आपको बता दे पूरा मामला जन्पत बागबत की बड़ोत तैसिल का है जहाँ पर पिछले दिनों से कोरी समाज के सेक्डों लोग एनेशित काली धरने पर बैठे हुए हैं धरनारत लोगों का आरोप है कि उनके समाज के पड़ेली के बच्चे आज भी रोजगार पाने के लिए चक्कर काट रहे हैं क्योंकि उनकी जाती परवानपत नहीं बन पा रहे उन्होंने बता कि परमुक सचीव द्वारा कोरी समाज के जाती परवानपत निर्गित करने के आदेश किये गए हैं और जिरादिकारी बागपत ने भी एडियम को कोरी जाती के परवानपत बनवाई जाने के सम्मन में लेटर जारी किये हुए हैं बावजुद इसके तैसिल मुक ख्याले से जाती परवानपत जारी नहीं किये जा रहे उन्होंने चेताम ने दिकी अगर जल्द ही उनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती तो जल्द ही तैसिलदार का गेहराव किया जाएगा आज धरने का जी हमारा जो ये तैसिल प्रीशर बड़ोत में धरना चल रहा है आज इसका ग्यारवा दिन है जी और ये तैसिलदार बड़ोत हमारे समाज का जो सोसन कर रहा है ये जाती परमान पत्र के सासना देश उत्तर परदेश सरकार के सासना देश है मानलय न्यालय इलाबाद के आदेश हैं और उसके बावजूद भी बीम साब ने एडियम को परमान पत्र जारी करने का लेटर जारी किया था उन्होंने तैसिलदार तीनों तैसिलदारों को तो हर आलत में जब तक यह दर्ना परदर्शन चलता रहेगा जब तक समाज के आतों में परमान पत्र नहीं आएंगे हम किसी भी सूरत में यहां से अटने वाले नहीं हैं और इस तैसिंदार को हम आज शाम तक का समय हैं पांच बजे तक का अगर यह डियम के आदेश की को भी प्रोब्लम हमारे कास southeast को रोक दिया गा है और हम प्रतु में दिया हूआ है ततक हमारे कास सरटीपकर जारी नहीं होंगे तक हम एजित इस धरने को आगे बढ़ाते रहेंगे और लख्नाव से बागत्वत्प्त करा देंगे पुरह प्रशातन को कि हमारे दाती प्रमानपत्र हलार में बनाई जाएं